इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ PGT के बारे में, यानी प्री इम्प्लांटेशन जेनेटिक टेस्टिंग के बारे में। ये क्या होती है और ये कब एडवाइज्ड होती है। प्री इम्प्लांटेशन जेनेटिक टेस्टिंग मतलब जो एम्ब्रियोज़ आपके ivf में प्रिपेयर हो रहे हैं, हम उनको टेस्ट करते हैं जेनेटिक टेस्टिंग के द्वारा। ये कैसे होता है? ये होता है स्कोप द्वारा, जिसमें कि आपके जो एम्ब्रियोज़ फॉर्म हो रहे हैं उनमें से हम कुछ सेल्स निकाल लेते हैं और उनको हम जेनेटिक टेस्टिंग के लिए भेज देते हैं। इस टेस्टिंग की रिपोर्ट थोड़ा टाइम लेती है आने में और लगभग फोर टू सिक्स वीक्स में हमको ये पता चल जाता है कि एम्ब्रियोज़ जो फॉर्म हुए हैं उनमें से नॉर्मल एम्ब्रियोज़ कौन से हैं और एबनॉर्मल एम्ब्रियोज़ कौन से हैं। तो अब ये जानते हैं कि ये किन महिलाओं में, किन कपल्स में ये एडवाइज्ड है, इसके क्या इंडिकेशंस होते हैं। अगर किसी पार्टनर में कोई कपल है और उनमें से एक पार्टनर में कोई जेनेटिक प्रॉब्लम है या दोनों पार्टनर्स में जेनेटिक प्रॉब्लम है जो कि बेबी में ट्रांसफ़र हो सकती है, तब ये टेस्टिंग की जाती है ये जानने के लिए कि कौन से एम्ब्रियोज़ नॉर्मल हैं ताकि बेबी में वो बीमारी ना हो। इसका एग्जाम्पल है thalassaemia, sickle cell disease, cystic fibrosis. इस तरह की जो भी बीमारियां होती हैं जो जीन्स के द्वारा ट्रांसफ़र की जाती हैं, ये हम पीजीटी द्वारा पता कर सकते हैं। दूसरा इंडिकेशन होता है रिकरेंट प्रेगनेंसी लॉस का, यानी अगर किसी महिला के पहले बहुत सारे एबॉर्शन हो चुके हैं तो हमको ये जानना ज़रूरी है कि उसमें कोई जेनेटिक प्रॉब्लम तो नहीं है, इसलिए हम उन एम्ब्रियोज़ की टेस्टिंग करते हैं। अगला इंडिकेशन है रिकरेंट ivf फेलियर का। अगर किसी कपल के पहले बहुत सारे ivf फेल हो चुके हैं और हमको उसका रीज़न नहीं समझ में आ रहा है कि क्यों फेल हुए हैं, तो हमको पीजीटी द्वारा ये जानना ज़रूरी है कि जो एम्ब्रियोज़ फॉर्म हुए हैं उनमें कोई जेनेटिक प्रॉब्लम तो नहीं है। तो इसमें हमको ये जानकारी मिल जाती है कि एम्ब्रियोज़ नॉर्मल हैं और हम उन्हीं एम्ब्रियोज़ को ट्रांसफ़र करते हैं जो नॉर्मल होते हैं। एडवांस्ड मैटरनल एज, यानी अगर महिला की उम्र बहुत ज़्यादा है तब भी हम ये टेस्टिंग कर सकते हैं ये जानने के लिए कि जो एम्ब्रियोज़ हैं वो नॉर्मल हैं कि नहीं हैं, या अगर मेल पार्टनर में कोई प्रॉब्लम है, कोई ऐसी प्रॉब्लम है जेनेटिक जो ऑफस्प्रिंग में जा सकती है, तब भी ये टेस्टिंग की जाती है। तो ये टेस्टिंग उन कपल्स के लिए बहुत बेनिफिशियल होती है जो इन सब बीमारियों से ग्रसित हैं या पहले ivf फेल हो चुके हैं। Thank you.